तो आज हमारे चैनल पे आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एक ऐसी टेस्टी recipe जो कि सुपर इजी है बनाने में और गारंटी से कह सकती हूँ जो भी खाएगा उंगलियां चाटते रह जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, खुश रहें, आबाद रहें, जहां भी रहें हैप्पी और हेल्दी रहें। तो मैं हूँ इकरा और आप देख रहे हैं Cooking With Rafiya Odho का चैनल। आज हम लेके आए आप सबके लिए बहुत ही मज़ेदार खस्ता पफ पेस्ट्री कबाब Rolls की recipe जो कि बहुत टेस्टी और बहुत मज़ेदार बनकर रेडी होती है। वीडियो को एंड तक देखें, अच्छी लगे लाइक कर दें। तो चलिए जी मज़ेदार सी recipe बनाना स्टार्ट करते हैं। हाँ जी, तो यहाँ पर हमें seekh kabab बनाना है। उसके लिए हमने यहाँ पर एक किलो कीमा लिया था chicken का। उसमें हम एक मीडियम साइज़ का प्याज शामिल कर देंगे, चॉप किया हुआ हरी मिर्च शामिल कर देंगे, अदरक पेस्ट और इसमें हम लहसुन शामिल कर देंगे चॉप किया एक एक चम्मच। इसमें हम नमक शामिल कर देंगे जायके के मुताबिक और इसमें हम लहसुन का पाउडर शामिल कर देंगे हाफ टी स्पून, ये ऑप्शनल है। थोड़ी सी हल्दी शामिल कर देंगे और सफ़ेद काली मिर्च शामिल कर देंगे और इसमें हम seekh kabab का मसाला शामिल कर देंगे और इसमें फ्रेश धनिया शामिल कर देंगे चॉप किया हुआ। इन सबको अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर लिया था। तो इसमें हम ऑयल शामिल कर देंगे एक छोटा चम्मच, ये ऑप्शनल है। अब यहाँ पर हमने स्क्वायर्स लिए, तो आप चाहें तो कोई भी ले सकते हैं। तो यहाँ पर हमने लिए थे चार थिन वुडन स्क्वायर्स। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं हुए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, कर दीजिए एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट। तो आपको हमारी recipes कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर हमने इसको शेप दे दिया है। तो जितनी क्वांटिटी आप मसाले की लेंगी तो उसी हिसाब से हमारे seekh kabab बनेंगे। तो इस तरीके से हमने seekh kabab बना के रख देने हैं। तो आठ से दस हम तकरीबन बनाएंगे। एक पैन में ऑयल शामिल कर देंगे एक से दो चम्मच और इसमें हम ऐड कर देंगे seekh kabab को और मीडियम फ्लेम पर इसको हम फ्राई करेंगे। इसको इतना फ्राई करेंगे जब तक अच्छी तरीके से ये हमारे गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। दोनों साइड से छः से आठ मिनट के लिए हमने इसको पकाना है मीडियम फ्लेम पर। अब इसके हम जो स्क्वेयर्स हैं वो निकाल देंगे क्योंकि स्क्वेयर्स के बगैर इसको हम फ्राई करेंगे, फिर ये बहुत ही ज़बरदस्त क्रिस्पी बनेगा इनसाइड और आउटसाइड। तो ये रेडी हो गए, इसको हम रखेंगे साइड पर। तो इसी तरीके से सारे कबाब बना के रखेंगे साइड पर। तो यहाँ पर हमने पफ पेस्ट्री डो लिया है, जिनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। अब इसको अच्छे तरीके से हम बेल लेंगे बेलन की मदद से। तो अच्छी तरीके से इसको हमने बेल लिया है आटे को। अब इसकी साइड इस तरीके से हम कट कर देंगे किनारे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ये बिल्कुल फ्री है और bell icon को प्रेस कर दें ताकि आने वाली new recipe की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए। अब इसको स्ट्रिप्स कट कर देंगे, बिल्कुल पतली सी स्ट्रिप्स कट कर देने इसको। अगर आपके पास पफ पेस्ट्री डो नहीं है तो आप नॉर्मली आटे से भी इसको बना सकते हैं, ये बहुत ही डिलीशियस बन के रेडी होती है। तो इस तरीके से सारे स्ट्रिप्स हम कट कर देंगे डो की। तो अच्छी तरीके से सारे स्ट्रिप्स को हमने कट कर दिया है। तो यहाँ पर हमने प्रिपेयर्ड seekh kabab लेना है और इसको फोल्ड करते जाएंगे डो के साथ इस तरीके से।
तो सारी डो की एक पट्टी लेंगे और उसको फोल्ड करते जाएंगे कबाब के साथ। देखिए इस तरीके से इसको हमने फोल्ड कर दिया है। तो इसी तरीके से सारे कबाब हम बना लेंगे। तो आप वीडियो को एंड तक देखें, स्टेप बाय स्टेप हम आपको बताते जा रहे हैं। अगर आप एंड तक वीडियो नहीं देखेंगे, कोई भी पार्ट मिस हो जाएगा तो आपके kabab roll सही से नहीं बनेंगे। तो इस तरीके से हमने इसको फोल्ड कर देना है डो की पट्टियों के साथ kabab roll को। ये बहुत आसानी से बन जाते हैं और बहुत टेस्टी और बहुत मज़ेदार बन के रेडी होते हैं। तो इसी तरीके से सारे रोल को हमने बना लिया था। अब इसके ऊपर एक वाश लगा देंगे। तो एक अंडा लिया जिसको अच्छी तरीके से हमने फेंट लिया था। अब ब्रश की मदद से हमने अंडे को लगा देना है। तो सारे रोल के ऊपर हमने अंडा को लगा दिया। अब इसके ऊपर स्प्रिंकल कर देंगे काले और सफ़ेद तिल। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक कोई भी तिल इस्तेमाल कर सकते हैं, तो हम दोनों का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस तरीके से छिड़क देंगे। तो ये मज़ेदार से रोल रेडी हो गए बेक होने के लिए। तो ओवन को पहले हमने प्री हीट करके रखा था। अब अब इसको हम बेक करेंगे। आप अपने ओवन के मुताबिक इसको बेक कीजिएगा। तो ये अच्छे से बेक हो चुके हैं। देखिए कितने खस्ता और कितने मज़ेदार से रोल बन के रेडी हो चुके हैं। तो आप इस मज़ेदार सी recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये बहुत ही मज़ेदार बन के रेडी होते हैं और बहुत फ्लेवरफुल होते हैं। दिखने में कितने खूबसूरत हैं और देखें कितने खस्ता बने हैं। तो ये बहुत ही डिलीशियस और बहुत ही यमी बन के रेडी हो चुके हैं। आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फैमिली फ्रेंड के साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर कीजिएगा। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नहीं है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और कर दीजिए एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट। वाओ कितना यमी लग रहा है ना, मज़ेदार और आसान सी recipe झटपट बनाए, मज़े से खाए, एंजॉय करें फैमिली फ्रेंड के साथ। recipe कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो इस तरीके से हमने बहुत सारे रोल बना के रख दिए थे क्योंकि हमें बहुत पसंद है Sheekh kabab roll, delicious बने थे बहुत ही। इसको सर्व कर सकते हैं चटनी और टोमेटो केचप के साथ। इंजॉय करें। फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मुझे मेरी फैमिली को हमेशा की तरह दुआ में याद ज़रूर कीजिएगा। टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।